Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। बहुत दिनों से आप लोग कमेंट कर रहे थे कि लास्ट मोमेंट में सर क्या पढ़ें, किस प्रकार से U P triple S C PET को अब हम कंक्लूड करें, ठीक है, कहाँ से पढ़ें सर, अब रिवाइज रिवीजन कहाँ से करें। तो इन सभी से रिलेटेड हम ये इस वीडियो को लेकर आए हैं आपके लिए। यदि आप पेट का फॉर्म भरे हैं, आपका पेट का एग्जाम है ट्वेंटी अगस्त को, तो आप इस वीडियो को शुरू से अंतिम तक जरूर देखिएगा। जैसा कि आप लोगों को ऑलरेडी पता है, हमारा एग्जाम कब है, बीस अगस्त को है। बीस अगस्त को है, दो शिफ्ट में होने वाला है। ये जानकारी आपके पास ऑलरेडी होगी तो मिस मत करिएगा। अब अगर U P triple S C PET में सबसे पहले हम लोग ध्यान देते हैं कि हमें क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। पढ़ने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपको क्या नहीं पढ़ना है, वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके सिलेक्शन में। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कौन सा टॉपिक हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है और U P triple S C PET का पेपर पैटर्न क्या होने वाला है, कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के आएंगे, माइनस मार्किंग कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और हिंदी गद्यांश आपका दस नंबर में आप फ्री में मिलने वाला है, बस इस वीडियो को देखते रहिए। करंट अफेयर कहाँ से पढ़ें, ग्राफ एवं तालिका को कैसे तैयार करें, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ना भूलें। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अपने सिलेबस की। सिलेबस के हम सिलेबस को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, उसका भी एक रीज़न है, आप जान जाएंगे कि हमने सिलेबस को दो पार्ट में क्यों डिवाइड किया गया है। सबसे पहले पार्ट में हमने रखा है मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को जो आपको सिलेक्शन दिलाएंगे, ठीक है। तो उसमें आपका कौन सा टॉपिक है, देखिए हम यहाँ पे दो चीज़ आपको बताएंगे। एक, यदि आप मैथ्स के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, यदि आप मैथ्स के स्टूडेंट हैं, हम सेकंड उनके लिए बताएंगे जिनका मैथ्स वीक है, ठीक है, मैथ्स वीक है या फिर वो मैथ्स से नहीं रहे हैं ट्वेल्थ तक या फिर जो भी है, ठीक है। तो हम आपको दो तरीके से बताएंगे, जिसका फेवरेट मैथ्स है या जिसको मैथ्स में आसानी होती है, और दूसरा जिसका मैथ्स वीक है। तो सबसे पहले इसमें हम लोग बात करते हैं ग्राफ एवं तालिका के बीस नंबर। सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछे गए हैं, प्रश्न क्या, सबसे ज़्यादा अंक के जो टॉपिक हैं वो ये ग्राफ एवं तालिका है। बिल्कुल आसान है, ग्राफ एवं तालिका को आप आसानी से कर सकते हैं, ये आपका एक सबसे ईजीएस्ट टॉपिक है। लेकिन यदि आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो एग्जाम में यदि एक भी ग्राफ आपको समझ में नहीं आया तो आपका पाँच नंबर जाएगा, या फिर अगर आप एक भी तालिका को समझ नहीं पाए, उसकी लैंग्वेज को समझ नहीं पाए तो पाँच नंबर लेकर भी जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। आपको करना क्या है, इस बीस नंबर के लिए आपको क्या करना है, आपको केवल और केवल दस ग्राफ और दस तालिका उठाइए, लगभग दो दो तीन तीन डेली। अभी आपके पास बीस दिन अप्रॉक्सीमेटली बाकी है, तो दो दो तीन तीन डेली उठाइए और आप उसे सॉल्व कर लीजिए। इससे क्या होगा, उसकी आपको लैंग्वेज समझ में आ जाएगी, लैंग्वेज में नहीं फंसेंगे, प्लस किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको ग्राफ एवं तालिका समझ में आ गया तो आप ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी करेंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है।
इसके बाद अगर आपको ग्राफ एवं तालिका को सॉल्व करने में या फिर उसमें कोई भी परेशानी आ रही है तो हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के डिटेल में देख सकते हैं ग्राफ एवं तालिका की वीडियो, उसके साथ साथ प्रैक्टिस भी पड़ा हुआ है, तो आप जा कर के वहां से आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बाद बात आती है, हमारा बीस नंबर तो सिक्योर हो गया, ठीक है। अब हमारा आ गया हिंदी। तो हिंदी गद्यांश बिल्कुल U P triple S C PET का लेवल का है, आपको ऑलरेडी पता है। आपने अगर U P triple S C का एग्ज़ाम दिया है तो आपको पता होगा, यदि आपने नहीं दिया है तो आप इतना जान लीजिए, अगर आप क्लास एट तक की बुक की स्टोरी पढ़ के आंसर कर सकते हैं तो आप यहाँ पे भी हिंदी गद्यांश दस नंबर पूरा कर सकते हैं। सामान्य हिंदी में पाँच नंबर में आपका विलोम पर्यायवाची, ये सब रटने वाली चीज़ें हैं, आप इसे आसानी से कर सकते हैं यदि आप उसे याद करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका पंद्रह, ये बीस नंबर और ये पंद्रह नंबर आसानी से पा सकते हैं, इसमें कोई दाग नहीं है। उसके बाद जो आपका मेजर एक सेगमेंट और आता है जीके और करंट अफेयर्स का, जिसमें आपका जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स है दस दस नंबर का, ये है आपका बीस नंबर का। जनरल अवेयरनेस में ज़्यादा टॉपिक्स दिए नहीं हैं क्योंकि जनरल अवेयरनेस हमारा बहुत बड़ा टॉपिक है, जीए जीके हमारा बहुत बड़ा ब्रॉड है, लेकिन इसमें कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स दिए हैं जिसे आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी भी वीडियोस हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी, आप वहां से जा कर के लिमिटेड चीज़ों को सीमित समय में जाके आसानी से वहां से तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ से आपका कितना हो गया, बीस बीस चालीस दस पचास पाँच पचपन। अगर आप इस पचपन में से पचास प्लस भी करते हैं, छोड़िए पचास प्लस नहीं, आप अगर पैंतालीस प्लस भी करते हैं, मान लीजिए जीए जीके में आप मिस किए, अगर पैंतालीस प्लस भी करते हैं तो आप कंपटीशन में सबसे आगे होने वाले हैं, ठीक है। अब कैसे वो मैं बताता हूँ, आगे देखिए। इसमें यह है कि आपका इतिहास जो है, इतिहास आपको नहीं पढ़ना है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इतिहास आपको नहीं पढ़ना है, आप केवल क्या करिए, आधुनिक इतिहास पढ़िए, ठीक है। आपका जो आधुनिक भारत है सत्रह सौ सत्तावन के बाद, यानी कि लगभग आपका जब ब्रिटिश का अभ्युदय हुआ था वहाँ से पढ़िए, वहाँ से लगभग आपके सात प्रश्न आने वाले हैं। कितने प्रश्न? आपके सात प्रश्न आने वाले हैं। सात में से आप पांच प्रश्न आसानी से कर ले जाएंगे। आप इसे तीन से चार दिन में आसानी से पढ़ सकते हैं। तो आपको अब इतिहास की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इतिहास मत पढ़िए, केवल और केवल इतिहास का एक पार्ट पढ़ लीजिए, आधुनिक भारत, ठीक। यहाँ से भी आपको पाँच नंबर आसानी से मिल जाएंगे। विज्ञान और भूगोल आपका पाँच पाँच नंबर का आने वाला है। तो विज्ञान और भूगोल, विज्ञान में स्टैंडर्ड लेवल के क्वेश्चंस नहीं होंगे, हालांकि अच्छे क्वेश्चंस होंगे क्योंकि एन सी ई आर टी level का है। तो विज्ञान और भूगोल आप अगर रिवीजन भी कर लेते हैं या फिर केवल पेपर प्रैक्टिस कर लेते हैं या फिर जो हमारे चैनल पे वीडियोज़ हैं उसको भी अगर देख लेते हो तो आप आसानी से छः से सात मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दस में से अगर यहाँ से आप सात भी सिक्योर करते हैं तो आपके लिए बहुत है। इसके बाद मैथ्स और रीजनिंग, और यदि आप मैथ्स बैकग्राउंड से हैं तो मैथ और रीजनिंग में नाइन या टेन आउट ऑफ टेन आप कर ले जाएंगे। यदि आप मैथ्स बैकग्राउंड से हैं तो, अगर कभी भी आपने मैथ्स पढ़ा है तो आप आसानी से, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी में जो मैथ्स होता है वो बहुत ही लो लेवल का आता है, मतलब कि एक जनरल मैथ्स आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर यदि आप मैथ्स से नहीं हैं तो आप पाँच से छः तो आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। केवल अगर आपको गुणा भाग और जोड़ घटाना आता है तो भी आप मैथ्स का दो से तीन क्वेश्चन आसानी से कर ले जाएंगे। रीजनिंग भी वही है आपका, केवल कोडिंग डिकोडिंग और सीरीज थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे तो वहाँ से भी दो क्वेश्चन तो आने ही हैं। तो आप यहाँ से इस प्रकार से छः नंबर सिक्योर कर सकते हैं। उसके बाद यदि आपको अर्थशास्त्र, भारतीय संविधान नहीं पढ़ने का मन है तो आप मत पढ़िए, नहीं पढ़ सकते आप बीस दिन में, ये मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यदि आप दस घंटे के ऊपर नहीं पढ़ते हैं तो पूरा अर्थशास्त्र और भारतीय संविधान पढ़ करके प्रैक्टिस करना पॉसिबल नहीं है आपके लिए। तो आप क्या करिए कि जो previous year U P triple S C के क्वेश्चंस हैं उनको उठा करके सॉल्व कर लीजिए एक बार भारतीय संविधान का। और इंग्लिश में ध्यान रखिए, अगर आप इंग्लिश बैकग्राउंड से हैं तो इंग्लिश पाँच का पाँचों करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह में से आप यहाँ से सात से क्या दस आप कर ले जाएंगे, ठीक है। सात से दस क्वेश्चन आप यहाँ से कर ले जाएंगे। आपका वहाँ पे भी पैंतालीस से पचास के बीच में वो आपका फर्स्ट पार्ट में आ रहा था, सेकंड पार्ट में ऐड करेंगे सात सात चौदह, चौदह छः बीस, बीस पाँच पच्चीस। अगर यहाँ से करते हैं तो पचास पच्चीस पचहत्तर मार्क्स, पचहत्तर अगर छोड़िए, अगर पैंतालीस से भी लेते हैं तो आपका seventy marks hundred percent secure है। अगर आप सेवेंटी भी कर लेते हैं, आप अगर सेवेंटी भी कर लेते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्टेड हैं, क्योंकि सीट्स ज़्यादा है। At least U P triple S C PET आपका जो भी कराएगा लगभग लगभग पचास हज़ार से ऊपर ही सीट्स को क्वालिफाई कराएगा, ठीक है। पचास हज़ार से अधिक स्टूडेंट्स को क्वालिफाई कराने का मतलब कि मेरिट जो है बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी, पैंसठ से पचहत्तर के बीच, पैंसठ से सत्तर के बीच ही रहने वाली है। तो यहाँ पे अगर आप सेवेंटी स्कोर करते हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं, हंड्रेड परसेंट सेफ हैं। इसके बाद हम लोग थोड़ा सा यूपी ट्रिपल एस सी का जो पेपर पैटर्न है उसकी बात करें तो आपको ऑलरेडी पता चली गया होगा कि सौ प्रश्न आने वाले हैं। परीक्षा की जो टाइमिंग होगी, जो अवधि होगी, दो घंटे यानी एक सौ बीस मिनट होंगे, ठीक है। यानी कि आपके पास समय पर्याप्त है, अगर कॉम्पिटिटिव लेवल की आप प्रिपरेशन कर चुके हैं तो तो आपके पास एक सौ बीस मिनट मिलेंगे। एक क्वेश्चन पे एक मिनट से भी ज़्यादा। इसमें आपके मैथ्स ईजी होने वाले हैं, रीजनिंग ईजी होने वाले हैं, तो आपको टाइम की कमी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आपका पूर्णांक भी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है, सभी जो सेक्शन होंगे वो बराबर बराबर मार्क्स के होंगे। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे है, जो आपका गलत उत्तर पर एक बटे चार नंबर काट लिया जाएगा, यानी zero point two five marks आपके डिडक्ट कर लिए जाएंगे यदि आप गलत जवाब देते हैं तो। और खैर यहाँ पे N C E R T pattern पर उन्होंने बताया कि जो भी पेपर बनेगा या जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो किस पैटर्न पे होंगे, N C E R T pattern पे होंगे। तो इस प्रकार से आप स्मार्ट तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं। आपको भी पता है कि हर जगह पे मेहनत सॉल्यूशन नहीं होता है। अगर आपके पास टाइमिंग कम है तो आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। गधा कितनी भी मेहनत कर ले घोड़े से आगे नहीं जा सकता, ये बात सत्य है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी जब भी अगली वीडियोज़ आए आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। सभी स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से, अनूप स्टडी जोन की तरफ से ऑल the best.